जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? होप करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे, सेफ होंगे व सुरक्षित होंगे। आज की इस वीडियो में हम सभी RBI के बारे में बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से RBI की स्थापना हुई, कैसे उसका राष्ट्रीयकरण हुआ, repo rate, reverse repo rate, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, bank rate, MSF, OMO मतलब ओपन मार्केट ऑपरेशंस, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, RBI कैसे काम करता है और किस प्रकार से RBI inflation को कंट्रोल करता है, जिसके लिए हम सभी गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। एक्चुअल में RBI उस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। आज की इस वीडियो में हम RBI के बारे में ही बात करने वाले हैं। RBI reserve bank of India, जिसकी स्थापना सन 1935 ईस्वी में, एक्चुअल में 1934 में, लेकिन वो 1935 माना जाता है, यंग हिल्टन कमेटी द्वारा इसकी स्थापना की गई। RBI का जो शुरुआत का हेडक्वार्टर था वो कोलकाता में था। 1937 में इसका हेडक्वार्टर मुंबई में शिफ्ट किया गया। उन्नीस सौ उनचास में भारत की आज़ादी के बाद RBI का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, मतलब RBI अब एक गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हो गया, सरकारी बैंक हो गया। उन्नीस सौ उनचास में हेडक्वार्टर मुंबई में है। क्लियर ना? RBI का इतिहास ये रहा है। उसके बाद से RBI का जो काम है वो monetary policy को कंट्रोल करना, monetary policy बनाना, बैंकों को कंट्रोल करना, ये सारी चीज़ें जो काम है वो RBI का है। अब हम समझते हैं कि RBI में जो कुछ चीज़ें होती हैं, कैसे rbi monetary policy बनाता है, कैसे उसको कंट्रोल करता है, ये चीज़ें। RBI में एक गवर्नर होता है, चार डिप्टी गवर्नर रखे जाते हैं। RBI नोट छापने का परमिशन भी RBI देता है, नोटों को डिस्ट्रॉय करने का भी परमिशन RBI ही देता है। RBI ये गारंटी देता है लोगों को कि हम आपको इतने पैसे अदा करने, इस नोट के बदले इतने पैसे अदा करेंगे, जिससे वो मार्केट जो है चल पाती है, जिससे वो वैलिड करेंसी होती है, वैधानिक मुद्रा उसे बोला जाता है। RBI कुछ चीज़ों को कंट्रोल करती है, जैसे कुछ रेट्स होते हैं और कुछ रेशियो होते हैं। रेट्स कौन-कौन से? Repo rate, reverse repo rate, bank rate और एमएसएफ, तथा कुछ रेशियो होते हैं जैसे कैश रिजर्व रेशियो, एसएलआर मतलब स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, इन रेशियो को भी और ओपन मार्केट ऑपरेशन, ये चीज़ें RBI ही कंट्रोल करता है। इसी के थ्रू monetary policy को कंट्रोल करता है। monetary policy अभी आगे मैं बताऊंगा। सबसे पहले हम repo rate, reverse repo rate, इन सारी चीज़ों को समझ लेते हैं। RBI को बैंकर्स का बैंक कहा जाता है, मतलब जितने भी बैंक्स हैं इनका कंट्रोल RBI के पास होता है। अच्छा, ये बैंक क्या करते हैं, अगर इनके पास किसी भी बेसिक पर पैसा कम पड़ गया या ये, या ये इनके पास लोगों का पैसा जमा होता है, जब इन लोगों ने लोन दे दिया, लोगों को कर्ज दे दिया, उसके बाद जब अपना कोई व्यक्ति अपना पैसा निकालने आता है तो हो सकता है इनके पास पैसे ना हो, चूंकि इन लोगों ने पैसा लोन दे दिया, कर्ज में दे दिया। अब इन, ये लोग क्या करते हैं, तब RBI के पास से तुरंत पैसा लेने जाते हैं।
जिसे जब ये लोग RBI से पैसा मांगते हैं तो RBI इनसे एक ब्याज वसूलती है कि हाँ मैं अगर आपको पैसा दूंगा तो इतने रुपए आपसे लूंगा। पंद्रह दिन के लिए लगभग ये होता है पीरियड, जिसे रेपो रेट बोला जाता है कि इतना परसेंट मैं आपसे ब्याज लूंगा, उसे रेपो रेट बोला जाता है। अच्छा ठीक है, रेपो रेट समझ गए आप क्या होता है। बैंक क्या करते हैं कि जैसे संडे, सैटरडे और कभी-कभी त्यौहार वगैरह आ जाता है तो कई दिन की छुट्टियां होती हैं, जिससे बैंकों के पास जितना भी पैसा है ये लोग सोचते हैं कि हम RBI के पास जमा कर दें ताकि हमें कुछ इसके बदले जो है वो मिल जाए, क्या परसेंटेज में ब्याज यानी कि इंटरेस्ट मिल जाए। तब ये लोग अपना पैसा RBI के पास जमा करने जाते हैं। जब ये लोग अपना पैसा RBI के पास जमा करने जाते हैं तो RBI कहता है देखिए आप लोग जब मुझसे पैसा लेने आए थे तो आप लोगों को ज़रूरत थी, मुझे आपके पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप दे रहे हैं तो हम आपको रेपो रेट के बराबर इंटरेस्ट नहीं देंगे, कम देंगे। तो उसे बोला जाता है रिवर्स रेपो रेट। मतलब रिवर्स रेपो रेट, जितना पैसा बैंकों को मिलेगा RBI से एज ए इंटरेस्ट और जितना पैसा बैंकों को देना होगा RBI को एज ए इंटरेस्ट, उसे रेपो रेट बोला जाता है। इतना समझ गए। जब ये बैंक जो होते हैं RBI से एक लॉन्ग टर्म के लिए लोन लेते हैं एक निश्चित इंटरेस्ट रेट पर, उसे बोला जाता है बैंक रेट। क्या बोला जाता है? बैंक रेट बोला जाता है। ये थोड़ा कम होता है, रेपो रेट से कम रखा जाता है आमतौर पर। अच्छा, कभी-कभी क्या होता है बैंकों को अचानक पैसे की जरूरत लगती है मात्र 24 घंटे के लिए। उस कंडीशन में जो बैंक होता है उसे जो पैसा दिया जाता है एमएसएफ पर दिया जाता है, मार्जिनल स्टैट्यूटरी फंड के रूप में उसे पैसा दिया जाता है, वो कम ब्याज इंटरेस्ट रेट पर होता है। ये सब आप रेट समझ पा रहे हैं। उसके बाद में अब हम समझते हैं कि कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है। जैसे कोई भी बैंक ओपन हुआ, अब ओपन होने के बाद उसे RBI से परमिशन लेनी होगी। RBI जब परमिशन देता है तो उस पर एसएलआर कैश रिजर्व रेशियो कुछ रूल्स रेगुलेशंस बनाए हुए हैं। कैसे? जैसे कोई बैंक ओपन हुआ, उसने लोगों से पैसा इकट्ठा किया, अब हो सकता है वो बैंक भाग जाए, तो इस बेसिक पर मान लीजिए वो बैंक दिवालिया हो गया या भाग गया, तो कुछ पैसा बैंक के पास हर कंडीशन में रिजर्व रखा जाता है। बैंक के पास कुछ पैसा हर कंडीशन में रिजर्व रखा जाता है ताकि वो कस्टमर्स को कुछ पैसा तब तक दे सके, और कुछ पैसा हर बैंकों से RBI ले लेती है एज ए सिक्योरिटी मनी कि आप कहीं भागे ना, ताकि आप कहीं भागे ना। तो यही दो चीजें होती हैं जो सीआरआर और एसएलआर होता है। जितना पैसा RBI इन बैंकों से ले लेता है एज ए सिक्योरिटी मनी, उसे सीआरआर बोला जाता है, जिसे कैश रिजर्व रेशियो कहा जाता है। ये रेशियो जो होता है बेसिकली ये एनडीटीएल का होता है, नेट, नेट डिपॉजिटेड टोटल लिमिट का कुछ रेशियो जो होता है ये RBI अपने पास रखती है कि इतना पैसा आपको एज ए सिक्योरिटी मनी मुझे देना होगा, ठीक है। दूसरा जो एसएलआर होता है ये इतना पैसा वो फिक्स होता है बैंकों का कि इतना पैसा आपको अपने पास हर समय रखना होगा, मतलब पाँच परसेंट शायद सीआरआर होता है और ये अट्ठारह परसेंट एसएलआर होता है। इतना पैसा हर समय बैंकों को अपने पास रखना होता है।
जिससे जो है बैंक जो है कभी भी अगर दिवालिया हो जाए या किसी भी स्थिति में भग जाए तो इतना पैसा कस्टमर्स को दे दिया जाए। ये पैसा बैंकों के किसी भी प्रकार से कोई यूज में नहीं रहता है। अब आगे समझते हैं किस प्रकार से RBI monetary policy को कंट्रोल करती है। इसके लिए एक तर्क दिया जाता है कि अगर आपके पास पैसे होंगे, लिक्विड मनी होगी अगर आपके हाथों में, तो जो है आप खर्च ज़्यादा करेंगे। ये एक्चुअल में प्रैक्टिकल करके भी देखी गई है कि अगर आपके पास पैसे हैं तो आप खर्च ज़्यादा करते हैं। अगर आप खर्च ज़्यादा करेंगे तो चीज़ों की मांग बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी। और जब डिमांड बढ़ती है तो किसी भी चीज़ की हम डिमांड और सप्लाई में ये रेशियो जानते हैं कि जब किसी चीज़ की डिमांड बढ़ जाती है तो उस चीज़ में महंगाई बढ़ जाती है। जैसे बहुत ही सरल एग्जाम्पल से मैं आपको समझाना चाहूँगा। एक होटल वाला है, उसके पास मात्र एक समोसे रखे हुए हैं। आप दो लोग वहां पर पहुंच गए, दो लोग कहा कि मिश्रा जी मुझे समोसा चाहिए। दोनों के पास पैसे हैं, छः छः रुपए का समोसा मिलता है, है। दोनों ने कहा मिश्रा, अब मिश्रा जी उस समोसा किसको दें? तो तब तक दूसरे ने कहा मुझे समोसा चाहिए, चाहे आप मुझसे सात रुपए ले लीजिए, चूंकि पैसे हैं उसके पास। अब उस एक समोसे की कीमत जो छः थी अब सात हुई। दूसरे ने कहा आप मुझसे आठ लीजिए, तीसरे ने कहा दस लीजिए, बारह, पंद्रह। ऐसे डिमांड जब चीज़ों की बढ़ती है तो महंगाई ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। डिमांड बढ़ी कब? जब लोगों के पास पैसा आया। और पैसा आता कब है? जब बैंक कर्ज देती है कम ब्याज दर पर। बात समझ पा रहे हैं? अच्छा, RBI कैसे इन चीज़ों को कंट्रोल करता है? RBI अगर अपने रेपो रेट में इंक्रीमेंट कर देता है, रेपो रेट अगर बढ़ा देता है तो बैंकों को कर्ज महंगे दर से मिलने लगता है। मतलब जब बैंक RBI से कर्ज लेने जाते हैं तो उनको वो कर्ज महंगा पड़ता है, चूंकि रेपो रेट बढ़ा हुआ है। अब जब मुझे कोई चीज़, जैसे मैं जिससे सामान लेता हूं, अगर उसने मुझे सामान महंगा दिया तो मैं आपको भी सामान महंगा दूंगा। तब जब बैंकों को कर्ज महंगा मिलता है तो वो आपको भी कर्ज महंगा देता है, जिससे लोग कर्ज लेना प्रेफर नहीं करते हैं, जिस वजह से लोगों में जो है पैसा नहीं आ पाता है, लोगों के हाथ में लिक्विड मनी नहीं होती है, डिमांड नहीं होती है, inflation नहीं बढ़ती है। तो RBI सीपीआई यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को डायरेक्टली इस प्रकार से रेपो रेट बढ़ाकर और रेपो रेट गिराकर कंट्रोल करता है। आशा करता हूं कि आप ये चीज़ें समझ गए होंगे कि RBI किस प्रकार से inflation को कंट्रोल करता है, कैसे जो है बैंक मजबूरन RBI से बंधे हुए हैं कि अगर वो बढ़ गया तो उसे भी बढ़ाना होगा, और रेपो रेट बढ़ा तो बैंक रेट ये मतलब बैंक जो होते हैं महंगे ब्याज दर पर लोन देना स्टार्ट कर देते हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सभी को समझ में आई होगी, सबसे बड़ी बात पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।